हाँ तो ट्वेल्थ क्लास देखो बेटा, जो तीसरा पार्ट हम पढ़ रहे थे, ठीक है, वो किसान के जीवन के बारे में हमने पढ़ लिया था। मैं आपको इसके सार बता देती हूँ, ठीक है बेटा। तो देखिए, किसान के जीवन के बारे में हमने पढ़ लिया था, ठीक है, और अब आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, गडरिये का जीवन पढ़ेंगे, मजदूरी और प्रेम पढ़ेंगे, मजदूर की मजदूरी पढ़ेंगे, मजदूरी और कला और मजदूर मजदूरी और फकीरी, ठीक है बेटा। तो देखिए, गडरिये के जीवन के बारे में इसमें क्या बताया गया है। एक तो जो गडरिया है उसकी तुलना इसमें किससे की गई है, विष्णु भगवान से की गई है, ठीक है बेटा। गडरिये की तुलना इसमें किससे की गई है, विष्णु भगवान से की गई है। और गडरिये के जीवन के बारे में इसमें क्या-क्या बताया गया है, ठीक है। गडरिया क्या कहता है कि जो खुदा को देखता हूँ तो मैं देखता हूँ तुमको, यानी भेड़ों के संदर्भ में गडरिये के माध्यम से क्या कहा गया है कि जो खुदा को देखना हो तो मैं देखता हूँ तुमको, मैं देखता हूँ तुमको, जो खुदा को देखना हो तो, यानी उन्हें, यानी गडरिये को भेड़ में ही खुदा के दर्शन हो जाते हैं और खुदा में भेड़ के दर्शन हो जाते हैं, यानी दोनों को वो एक ही रूप मानता है, ठीक है। जिस प्रकार भेड़ों की सेवा ही उनकी पूजा होती है, ठीक है, और जब एक भेड़ बीमार पड़ जाती है तो क्या लगता है कि पूरे परिवार में ही विपत्ति आ गई है, ठीक है बेटा। और इसमें गडरिये के जीवन के बारे में क्या बताया गया है कि किस तरीके से उनका जो घर होता है वो बेघर, बेनाम, बेपता होता है। क्यों होता है गडरिये का जीवन ऐसा? क्योंकि वो जहाँ भी जाते हैं, ठीक है, उनका कोई स्थान निवास, स्थायी निवास नहीं होता है, तो वो जहाँ भी जाते हैं, जंगल में जाते हैं, वहाँ पर घास फूस की एक झोपड़ी बना लेते हैं और वहीं पर कुछ दिन रहने के पश्चात वो दूसरे, वो यहाँ पर यानी दूसरे स्थान पर वो चले जाते हैं, ठीक है। तो उनकी कोई निश्चित जान पहचान नहीं रहती है, ठीक है। उसका छोटा सा परिवार रहता है, ठीक है, छोटे से परिवार के साथ वो रहता है, ठीक है। तो जहाँ पर भी वो जाता है वहाँ पर अपनी छोटी सी कुटिया बना करके रहता है, ठीक है। तो मतलब कहने का तात्पर्य इसमें क्या है कि गडरिये के परिवार की जो प्रेम मजदूरी का मूल्य है वो कोई भी नहीं दे सकता, ठीक है बेटा। और आगे देखिए इसमें क्या बताया गया है, जो मजदूरी होती है, ठीक है बेटा, जो मजदूरी होती है उसकी मजदूरी के बारे में क्या बताया गया है, यानी मजदूर की मजदूरी के बारे में इसमें क्या बताया गया है, ठीक है। तो मजदूर की मजदूरी के बारे में क्या बताया गया है कि मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि मजदूर की मजदूरी को हम केवल पैसे देकर ही उसका मूल्य नहीं चुका सकते हैं, ठीक है बेटा। केवल पैसे देकर ही हम इसका मूल्य नहीं चुका सकते हैं।
हमें इसके प्रति क्या कौन सी भावना रखनी चाहिए? सम्मान की भावना रखनी चाहिए, ठीक है। यानी सच्चे अर्थों में हम सम्मान देकर ही, प्रेम सेवा की भावना रखकर ही इनका ऋण हम चुका सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या बताया है लेखक ने? क्या बताया है कि जो प्रेम, जो मजदूर की मजदूरी है उसको हम सच्चे अर्थों में किस प्रकार के से चुका सकते हैं? केवल पैसे देकर ही हम इसकी मजदूरी को नहीं चुका सकते हैं, ठीक है। हम इसके प्रति सेवा भाव रखकर इसकी मजदूरी को चुका सकते हैं। क्यों सेवा भाव रख कर के इसकी मजदूरी को चुका सकते हैं? कि किस तरीके से यह पूरी तरह से समर्पित होकर के अपने काम को करता है, किस तरीके से हाथ, पांव, सिर, आंखें, ये सभी अवयव उसने आपको यानी जो जिसके यहाँ वो काम करता है वो उसको अर्पण कर देता है, ठीक है। ये चीज़ें उसकी तो थी नहीं, ये तो क्या थे, ईश्वरीय पदार्थ थे। और जो पैसे आपने उसको दिए वे भी आपके नहीं थे, वे तो किसके थे, पृथ्वी से निकली हुई धातु के टुकड़े थे, ठीक है। तो इसमें कहने का तात्पर्य क्या है कि मजदूरी का जो ऋण है वो तो परस्पर की प्रेम सेवा से ही चुकाया जा सकता है, ठीक है। तो एक बार की घटना याद आती है लेखक को, किस तरीके की घटना याद आती है कि जो जिल्द साज होता है यानी पुस्तकों पर जो कवर चढ़ाता है, ठीक है बेटा। इसमें किसकी घटना के माध्यम से बताया गया है? जिल्द साज की घटना के माध्यम से कि जो पुस्तकों पर कवर चढ़ाता है वो घटना लेखक को याद आ जाती है। किस तरीके से लेखक को वो घटना याद आती है कि उसने इस मजदूरी को कुछ भी वो नहीं दे सका था, ठीक है, परंतु उसने उम्र भर के लिए एक विचित्र पुस्तक उन्हें दे दी थी, ठीक है। और जब भी वो पुस्तक को उठाते हैं वो जिल्द साज उन्हें याद आता है, ठीक है। तो अंतःकरण की भावना के द्वारा, प्रेम भावना के द्वारा आदर सत्कार करके हम मजदूर की मजदूरी को चुका सकते हैं, ठीक है बेटा। और दूसरी घटना उन्हें कौन सी याद आती है कि किस तरीके से एक जो विधवा स्त्री होती है वो सारी रात बैठ करके क्या सिलती है, कमीज सिलती है। क्यों सिलती है? क्योंकि उसे दूसरे दिन की क्या मिल सके, उसकी जीविका उसको मिल सके, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से उन्होंने मजदूर की मजदूरी जो किस तरीके से चुकाई जाती है उसका उन्होंने उदाहरण दे करके बताया है कि हम उनके प्रति केवल पैसे देकर ही उनकी मजदूरी को हम नहीं चुका सकते हैं, ठीक है। उनके प्रति हम सेवा भाव रख करके, आदर सत्कार करके, प्रेम की भावना रख करके, ठीक है, इस तरीके से हम उनकी मजदूरी को चुका सकते हैं, ठीक है। और दूसरा उन्होंने जो प्रेम मजदूरी के बारे में बताया है, ठीक है बेटा, कौन सी मजदूरी के बारे में बताया है? प्रेम मजदूरी के बारे में बताया है, ठीक है, कि किस तरीके से जो प्रेम की भावना होती है, ठीक है, किस तरीके से वो अपने आप को काम के प्रति पूरी तरीके से समर्पित होकर के अपने काम को करता है, किस तरीके से वो अपने काम को करता है, ठीक है, कि किस तरीके से हाथ की जो मेहनत से जो चीज़ बनी होती है उसका जो आनंद आता है वो लोहे की मशीनों से बनाई हुई चीज़ों में नहीं आता है। ठीक है बेटा, तो क्या कह कहा गया है इसमें मजदूर के बारे में कि जिन आलू जिन आलूओं को, सब्जियों को, फलों को वो स्वयं बोता है, ठीक है, तो उनको खाने में उसे जो आनंद की प्राप्ति होती है वो अन्य वस्तुओं में नहीं होती है। ठीक है बेटा, और इसमें क्या बताया गया है कि किस तरीके से वो जो मनुष्य है, ठीक है, मनुष्य को क्या बना दिया गया है, मशीन बना दिया गया है। ठीक है, तो जो होटल में बने हुए जो भोजन है वो उसको क्या लगते हैं, नीरस लगते हैं, उससे आनंद की प्राप्ति नहीं होती है। और वो स्वयं बोकर जो स्वयं बनाता है अपने हाथों से, उसी खाने में उसको आनंद की प्राप्ति होती है। ठीक है बेटा, और इसमें किसके बारे में बताया गया है कि श्रम के महत्व के बारे में क्या बताया गया है कि किस तरीके से जो एक मजदूर होता है, ठीक है, यानी क्या कहने का क्या तात्पर्य है इसमें कि किस तरीके से एक मजदूर अपने प्रेम भाव और सेवा भाव के यानी आंतरिक प्रेम के माध्यम से वो दूसरे आंतरिक प्रेम के द्वारा, श्रम के द्वारा वो दूसरों के लिए क्या करता है, अन्न उगाता है, फल फ्रूट पैदा करता है। ठीक है, अपनी जो मजदूरी होती है, ठीक है, वो किस तरीके से हम उसकी मजदूरी का ऋण प्रेम भाव के द्वारा चुका सकते हैं। ठीक है बेटा, और इसमें किसके बारे में बताया गया है, ठीक है, किसके बारे में इसमें बताया गया है कि किस तरीके से वो प्रेम से अपने पशुओं को चराता है, ठीक है, किस तरीके से वो प्रेम से उन्हें नहलाता है, खाना खिलाता है, चारा देता है, पानी पिलाता है, ठीक है, और मवेशियों के बच्चों को किस तरीके से वो अपने बच्चों की तरह पालते हैं, उनकी सेवा करते हैं। ठीक है, मजदूरी और प्रेम के माध्यम से लेखक ने क्या समझाने का हमको प्रयास किया है कि किस तरीके से एक मजदूर नियमित रूप से यानी रोजाना पशुओं को चारा चराता है, पानी पिलाता है, खिलाता है, और जो उनके बच्चे हैं किस तरीके से अपने बच्चों की तरह वो उनकी सेवा करता है। ठीक है, इस तरीके से वो पूरी कर्तव्य निष्ठा के साथ अपने कर्तव्यों को वो पूरा करता है और उसी में वो आनंद का क्या करता है, अनुभव करता है। ठीक है बेटा, और इसमें किसके बारे में बताया गया है, मजदूरी और कला के बारे में इसमें बताया गया है। ठीक है, मजदूरी और कला के बारे में इसमें क्या बताया गया है कि किस तरीके से एक मनुष्य क्या करता है, यानी जो मनुष्य होता है, ठीक है, जो मजदूर होता है, उसको किस तरीके से वो अपनी जो काम होता है उसी को क्या मानता है, सच्ची ईश्वर की पूजा मानता है। ठीक है, एक मजदूर क्या मानता है, अपने काम को ही सच्चे ईश्वर की क्या मानता है, पूजा मानता है। ठीक है, कि किस तरीके से यदि उसे काम अपना काम मिल जाता है, ठीक है, तो वो स्वर्ग की जो प्राप्ति होती है, फिर उसको स्वर्ग की प्राप्ति की कोई इच्छा नहीं होती है। ठीक है बेटा, एक मजदूर के लिए क्या चाहिए, उसका काम उसको मिलना चाहिए और वो अपने काम को ही सच्चे ईश्वर की क्या मानता है, पूजा मानता है। ठीक है, तो स्वर्ग की प्राप्ति की भी अपना काम मिल जाने के बाद में उसको स्वर्ग की प्राप्ति की भी लालसा यानी इच्छा नहीं रहती है। ठीक है बेटा, और इसमें क्या बताया गया है कि किस तरीके से क्या बताया गया है इसमें कि उत्तम से उत्तम और नीच से नीच काम सबके सब प्रेम जो है वो शरीर के अंग है, यानी उसी एक ही मनुष्य अच्छे काम को करता है और वो एक ही मनुष्य बुरे काम को करता है। ठीक है, तो ये सब क्या है, शरीर के अंग हैं। ठीक है, और इसमें क्या बताया गया है कि किस तरीके से जो मनुष्य है, ठीक है, वो किस तरीके से त्याग करके, ठीक है, किस तरीके से अपने सुख को त्याग करके वो दूसरों के लिए काम करता है। ठीक है, और इसमें क्या बताया गया है मजदूर और फ़कीरी के बारे में भी, यानी मजदूरी और फ़कीरी के बारे में भी इसमें बताया गया है। ठीक है, मजदूरी और फ़कीरी के बारे में इसमें क्या बताया गया है कि किस तरीके से दोनों क्या है, एक दूसरे के पूरक है, यानी दोनों का ही समान महत्व है। ठीक है बेटा, मजदूरी और फ़कीरी के बारे में इसमें क्या बताया गया है कि दोनों का ही क्या है, समान महत्व है। ठीक है, मजदूरी और फ़कीरी दोनों का ही उन्होंने समान महत्व बताया है, यानी एक के अभाव में दूसरी क्या है, अधूरी है। ठीक है, यानी मजदूरी और फ़कीरी मनुष्य के विकास के लिए दोनों ही आवश्यक है। ठीक है बेटा, लेखक ने इसमें क्या बताया है कि मजदूरी और फ़कीरी दोनों का आपस में संबंध है, दोनों एक दूसरे पर आश्रित है और दोनों ही मनुष्य के विकास के लिए आवश्यक है। ठीक है, और उन्होंने क्या बताया है कि बिना मजदूरी के फ़कीरी का भी कोई महत्व नहीं रह जाता, यानी बिना मजदूरी के फ़कीरी भी क्या बढ़ जाती है, कमज़ोर पड़ जाती है, शिथिल पड़ जाती है। ठीक है, इसलिए यानी मजदूरी और फ़कीरी दोनों ही आवश्यक है, दोनों का ही आपस में संबंध होता है। ठीक है, और इसमें क्या बताया गया है, ठीक है, क्या बताया गया है मजदूरी और फ़कीरी के माध्यम से कि जो मनु मजदूरी होता है वो मनुष्य के समष्टि रूप का व्यष्टि रूप परिणाम होता है। ठीक है, और सच्ची मित्रता ही क्या, सच्ची मित्रता को ही क्या माना गया है इसमें, सेवा माना गया है। ठीक है, और मनुष्य के हृदय में क्या राज कर सकता है, सच्चा राज्य हो सकता है, यानी मनुष्य अपने हृदय में सच्ची प्रेम भावना रखकर ही मजदूरी का, मूल्य चुका सकता है, ठीक है। और जो मजदूरी और फकीरी होती है वो दोनों का आपस में संबंध है, दोनों एक दूसरे के बिना अधूरी है, ठीक है। और इसमें किसके बारे में बताया गया है कि मजदूरी करना जीवन यात्रा का क्या है, एक आध्यात्मिक नियम है, ठीक है बेटा। क्या बताया गया है इसमें कि मजदूरी करना जीवन यात्रा का क्या है, आध्यात्मिक नियम है। किन उदाहरणों के माध्यम से इसको समझाया गया है, ठीक है बेटा। देखिए किन उदाहरणों के माध्यम से इसको समझाया गया है कि मजदूरी करना जीवन यात्रा का एक आध्यात्मिक नियम है। देखिए किस तरीके से है, जॉन ऑफ आर्क की फकीरी और भेड़ें चराना, ठीक है बेटा। किसके उदाहरण के माध्यम से इसमें समझाया गया है कि जॉन ऑफ आर्क है, ठीक है, जॉन ऑफ आर्क की फकीरी और भेड़ें चराना, टॉलस्टॉय का त्याग और जूते काटना, उमर खयाम का प्रसन्नतापूर्वक तंबू सीते फिरना, ठीक है, और खलीफा उमर का अपने रंग महलों में चटाई आदि का बुनना, ब्रह्मज्ञानी कबीर और रैदास का शूद्र होना, गुरु नानक और भगवान श्री कृष्ण का मूक पशुओं को लाठी लेकर के हाँकना। मूक का मतलब क्या होता है कि जो बोल नहीं सकते, ठीक है। तो श्री कृष्ण का और गुरु नानक का क्या है, मूक पशुओं को लाठी लेकर के आना, यही सच्ची फकीरी के क्या है, अनमोल भूषण है, यानी अनमोल उदाहरण है, ठीक है बेटा। मजदूरी करना जीवन यात्रा का क्या है, आध्यात्मिक नियम है। तो इस नियम को किन उदाहरणों के माध्यम से यहाँ लेखक ने समझाया है, उसके बारे में हमको बताया गया है कि जो जॉन ऑफ आर्क है, कि जॉन ऑफ आर्क की फकीरी और उसका भेड़े चराना, टॉलस्टॉय का त्याग करना, भगवान का और गुरु नानक का मूक पशुओं को लाठी लेकर के आंकना, यही सच्ची फकीरी का क्या है, अनमोल यानी अमूल्य उदाहरण है, ठीक है बेटा। तो इसके हम प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न इसके देखिए कि जो लेखक पूरण सिंह है, ठीक है, लेखक पूरण सिंह ने किन किन व्यक्तियों को साधु कहा है, ठीक है बेटा। पहला प्रश्न इसका क्या है कि जो लेखक पूरण सिंह है, ठीक है, उन्होंने किन किन व्यक्तियों को साधु कहा है, कौन कौन से व्यक्तियों को कहा है साधु, किसान को और भेड़ पालक को कहा है, ठीक है बेटा। किसको कहा है साधु इन्होंने, किसान को और भेड़ पालक को कहा है, ठीक है। अब देखिए दूसरा प्रश्न देखिए, उसे पीड़ा हुई तो इन सबकी आंखें शून्य आकाश की ओर देखने लगी। यहाँ लेखक ने उसे सरनाम का प्रयोग किसके लिए किया है। अब देखिए बेटा इसमें आया था कि शून्य आकाश की ओर देखने लगी, जब व्यक्ति की क्या हो जाती है, ठीक है, उसकी भेड़ बीमार हो जाती है तो सारे परिवार के लोग वहाँ आकर के बैठ जाते हैं और पूरी रात उसी भेड़ के पास बैठे रहते हैं, ठीक है। तो किसके लिए आया है, यानी उसे पीड़ा हुई, उसे जो सरनाम आया है, जो उसे सर्वनाम किसके लिए यहाँ पे आया है, कौन बीमार हो गई थी, भेड़ बीमार हो गई थी, तो बीमार भेड़ के लिए यहाँ पर इसका प्रयोग किया गया है।
ठीक है बेटा तो अति लघुत्तरात्मक में देखिए कि ऐसा काम प्रार्थना, संध्या और नमाज़ से क्या काम, लेखक ने किस काम की ओर यहाँ पर संकेत किया है। ठीक है, किस काम की और क्या बताया गया है, ऐसा काम प्रार्थना, संध्या और नमाज़ से क्या कम है, लेखक ने किस काम की ओर संकेत किया है। अब देखिए बेटा, कौन से काम की ओर इसमें संकेत किया है कि किस तरीके से यहाँ पर बेसहारा विधवा स्त्री के द्वारा जो रात भर जाकर के कमीज सिली जाती है प्रेम पूर्वक, उसकी ओर यहाँ पर संकेत किया गया है। ठीक है बेटा, किसकी ओर यहाँ पर संकेत किया गया है कि जो बेसहारा और विधवा स्त्री होती है वो रात भर जाकर क्या सिलती है, कमीज सिलती है, और उसको भी वे प्रेम पूर्वक और श्रम की श्रम पूरे श्रम के साथ सिलती है, तो उसकी ओर यहाँ पर संकेत किया गया है। ठीक है बेटा, दूसरा प्रश्न इसमें देखिए कि लेखक जब अनार के फूल और फल देखता है तो उसको किसकी याद आती है। ठीक है, अनार के फल और फूल देखता है तो उसको किसकी याद आती है, रुधिर की याद आती है। ठीक है, माली के रुधिर की याद आती है। क्यों याद आती है कि वो कितने परिश्रम के साथ इनको उगाता है, अपना खून पसीना एक करके इनको वो उगाता है। ठीक है बेटा, कि लेखक जब अनार के फूल और फल देखता है तो उसको किसकी याद आती है, उसको माली के रुधिर की याद आती है। माली के रुधिर की याद उसको क्यों आती है, क्योंकि माली खून पसीना एक करके फल फूलों को उगाता है। ठीक है बेटा, अब देखिए तीसरा प्रश्न देखिए कि लेखक ने किसान को किसके समान बताया है, किसके समान बताया है, ब्रह्मा के समान बताया है। ठीक है बेटा, लेखक ने किसान को किसके समान बताया है, ब्रह्मा के समान बताया है। ठीक है, अब देखिए जो लघुत्तरात्मक प्रश्न है, ठीक है, लघुत्तरात्मक प्रश्न में पहला देखिए कि लेखक की दृष्टि में मजदूर का भुगतान किस रूप में किया जाना चाहिए। अब बताइए, जब मैंने आपको शुरू में पढ़ाया था पाठ तो उसमें बताया कि जो एक मजदूर होता है, ठीक है, कोई भी मजदूर होता है, तो उसकी मजदूरी का भुगतान यानी उसका मूल्य हम किस प्रकार से चुका सकते हैं। ठीक है, मजदूरी का काम तो क्या होता है, मजदूर का काम तो हमारे लिए क्या होता है, काम करना होता है, परंतु हमारा काम क्या होता है, ठीक है, उसके बारे में आपको इसमें बताना है कि मजदूर का मजदूरी का मूल्य हम केवल उसको पैसे दे करके ही नहीं चुका सकते हैं। और जो लोग ऐसा समझते हैं कि हम मजदूर की मजदूरी को पैसे दे करके चुका सकते हैं तो वो उसकी सबसे बड़ी भूल होती है। क्यों होती है? क्योंकि एक मजदूर काम करते हुए अपने शरीर के सभी अवयवों को यानी सभी अंगों को क्या कर देता है, समर्पित कर देता है। ठीक है, तो ऐसे मजदूर की मजदूरी को हम समर्पण भाव रख कर के, सम्मान रख कर के, उसके प्रति प्रेम भाव रख कर के, आदर की भावना रख कर के हम उसका मूल्य चुका सकते हैं। ठीक है, अब देखिए बेटा, लेखक ने किसे बेघर, बेनाम और बेपता कहा है। ठीक है, कौन एक कहीं भी जंगल में एक झोंपड़ी बना करके अपने छोटे से परिवार के साथ रहता है, उसका कोई स्थायी निवास नहीं होता है। किसके बारे में कहा है? गडरिये के बारे में कहा है। ठीक है बेटा, लेखक ने बेघर, बेनाम, बेपता किसे कहा है? एक गडरिये को कहा है। क्यों कहा है? क्योंकि जंगल में वो कहीं पर भी अपनी एक छोटी सी झोंपड़ी बना करके अपने छोटे से परिवार के साथ वो रहता है, उसका कहीं भी स्थायी निवास नहीं होता है। वो थोड़े दिन एक स्थान पे रहता है तो थोड़े दिन वो दूसरे स्थान पर रहता है। ठीक है, उसकी किसी से कोई भी जान पहचान नहीं होती है। वो कहीं पर भी अपने परिवार के साथ किसी भी जंगल में वो जहाँ पर भी उसे रहने के लिए मिल जाता है वहीं पर वो रहने लग जाता है, उसका कोई स्थायी निवास नहीं होता है। ठीक है बेटा, आगे देखिए लेखक को जिल्दसाज कब याद आता है। जिल्दसाज का मतलब क्या है? मजदूर की मजदूरी में इसको बताया गया था। ठीक है, को लेखक को जिल्दसाज कब याद आता है? लेखक को जिल्दसाज कब याद आता है? जब वो अपनी पुस्तक को पढ़ने के लिए उठाता है। ठीक है, जिल्दसाज कब याद आता है? जब वो अपनी पुस्तक को देखता है कि किस तरीके से लेखक की पुस्तक के ऊपर जिल्दसाज ने क्या बाँध दी थी, जिल्द बाँध दी थी। ठीक है, तो उसने किस तरीके से अपनी कला के माध्यम से उसे सुंदर ढंग से बांधी थी। ठीक है, और जैसे ही वो अपनी उस पुस्तक को हाथ में लेता है तो वह उसके सेवा भाव को देखकर उसके प्रति क्या हो जाता है, समर्पित हो जाता है, यानी पूरे जीवन भर वो उसको नहीं भूल पाता है। ठीक है, और जैसे ही वो अपनी पुस्तक को हाथ में उठाता है तो उसे जिल्दसाज याद आ जाता है। ठीक है, तो जीवन भर वो जिल्दसाज को नहीं भूल पाता है। ठीक है बेटा, कि क्यों नहीं भूल पाता है कि किस सुंदर तरीके से पूरे समर पूरे उसके अपने काम के प्रति समर्पित होकर, ठीक है, तो वह समर्पित होकर अपने काम को करता है। लेखक की जो पुस्तक है उसके ऊपर वो जिल्द बांधता है। ठीक है, तो उसको देख करके उसे जिल्दसाज याद आता है। ठीक है बेटा, अब आगे देखिए निबंधात्मक जो प्रश्न है, श्रम के महत्व पर आपको निबंध लिखना है। ठीक है, संक्षिप्त निबंध लिखना है, किस प्रकार से आपको श्रम का महत्व इसमें बताना है। ठीक है, श्रम का महत्व आपको किस तरीके से बताना है कि संसार में प्रत्येक काम परिश्रम के माध्यम से ही होता है। ठीक है, ये जो परिश्रम होता है वो सफलता पाने का एक आधार होता है। बड़ी से बड़ी जो इच्छाएँ होती हैं वो श्रम के माध्यम से ही हम पूरा कर सकते हैं। ठीक है, और गीता में भी क्या कहा गया है, ठीक है बेटा, गीता में श्रम के बारे में क्या कहा गया है कि मनुष्य को क्या करना चाहिए, श्रम करना चाहिए, और श्रम के माध्यम से ही उसे अपने कार्य में क्या प्राप्त होती है, सफलता प्राप्त होती है। ठीक है, और श्रम के महत्व के बारे में ही आपके पाठ में क्या बताया गया है कि किस तरीके से किसान के लिए खेती करना, ठीक है, गडरिये के लिए पशुओं का चराना, शिक्षक के लिए पढ़ाना, ठीक है, और छात्रों के लिए पढ़ाई करना, ये क्या है, उनके प्रथम कर्तव्य माने गए हैं। ठीक है बेटा, तो ये श्रम कोई सा भी हो सकता है, शारीरिक भी हो सकता है और मानसिक भी हो सकता है। ठीक है, तो किसी को कार्य करने के लिए शारीरिक श्रम की आवश्यकता पड़ती है तो किसी को मानसिक श्रम की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, तो कहने का तात्पर्य क्या है, यानी जो श्रम होता है उसी के प्रति सब क्या प्रकट करता है, आदर प्रकट करता है। ठीक है, और श्रम के माध्यम से ही जो हमारा देश है उसका भविष्य क्या होता है, उज्जवल होता है। इसलिए श्रम को ही क्या माना गया है, जो श्रम की महिमा होती है उसको ही सबसे ऊंचा स्थान दिया गया है। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से जो सभी मनुष्य हैं, सभी मनुष्य को अपने श्रम के प्रति सच्ची निष्ठा रखनी चाहिए। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से आपको इसके बारे में लिखना है। अब देखिए जो लास्ट प्रश्न है कि किसान का जो जीवन है वो त्याग और मेहनत का जीवन है, इस पर आपको अपने विचार लिखने हैं। ठीक है कि किसान का जीवन कैसा है, त्याग और मेहनत का जीवन है। किस प्रकार से किसान स्वयं तो सादा सीधा सादा जीवन जीता है, ठीक है, पूरी साल वो परिश्रम करता है और दूसरों के लिए वो क्या उगाता है, अन्न उगाता है। ठीक है, तो कभी भी किसान ऐसो आराम का जीवन नहीं जीता है, वो केवल सीधा सादा जीवन जीता है। ठीक है, संघर्षों के बीच वो जीवन जीता है। ठीक है, और वो किसके यानी कितनी मेहनत करके, कितनी कठिनाई करके वो अपने खेतों में फसल को उगाता है। ठीक है, इसीलिए फसल को उगाने के कारण, दूसरों के लिए अन्न पैदा करने के कारण किसान को किसके समान माना गया है, ब्रह्मा के समान माना गया है। ठीक है, कि किस तरीके से वो दूसरों के हित के लिए अपना सब कुछ त्याग देता है। ठीक है बेटा, किसान क्या करता है, दूसरों की भलाई के लिए, ठीक है, यानी परहित के लिए वो अपना सब कुछ त्याग देता है और अपना सब कुछ त्यागने में वो बिल्कुल भी हिचक महसूस नहीं करता है। ना तो वो सर्दी गर्मी की परवाह करता है, ठीक है, और ना ही वो धूप छाया की परवाह करता है, उसे अपने कष्टों की बिल्कुल भी चिंता नहीं होती है। ठीक है, और किस तरीके से जब उसके घर में कोई अतिथि आता है तो किस तरीके से वो अपने मीठे वचनों के द्वारा और मीठे फलों के द्वारा वो उसको तृप्त कर देता है। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से वो दया, वीरता, प्रेम हमें किसान के जीवन में दिखाई देता है। वो दूसरी जगह हमें देखने को नहीं मिलता है कि किस तरीके से वो स्वयं संघर्ष करता हुआ दूसरों के लिए अन्न को उगाता है। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से किसान का जीवन त्याग और मेहनत का जीवन है। तो इस तरीके से आपको अपने विचार इसमें लिखने हैं। ठीक है, तो आपका ये पाठ आज पूरा हो गया है। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से आपको पॉइंटों में इसके प्रश्नोत्तर करने हैं। जो श्रम का महत्व है, ठीक है बेटा, इसको तो आप ऐसे ही लिखोगे, पैराग्राफ में लिखोगे, ठीक है, लेकिन किसान का जीवन त्याग और मेहनत का जीवन है, इसको आप पॉइंटों में लिखोगे। ठीक है, तो आज आपका ये पाठ पूरा हो गया है।